BJP ଅନ୍ୟାନ୍ୟ କର୍ମୀମାନେ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା। सर, आप कहाँ से आए हो?
मैं उत्तर प्रदेश से आया हूँ और
आज, आज जो जीत हुआ इसे तीन राज्यों की, इसके क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, ये जो जीत है वो मोदी जी के सिद्ध संकल्प में जिसमें उन्होंने लाल किले की प्राचीर से कहा था कि मैं प्रधानमंत्री नहीं प्रधान सेवक हूँ, ये उस संकल्प की सिद्धि का परिणाम है। और गांव, गरीब, किसान, दलित, पिछड़ा, मजदूरों के जीवन में मोदी जी जो परिवर्तन लाना चाहते हैं, फ्री मुफ्त इलाज जो दे रहे हैं आयुष्मान भारत से, गरीबों के घर में उज्ज्वला के माध्यम से गैस पहुंचा रहे हैं, बिजली पहुंचा रहे हैं, पानी पहुंचा रहे हैं हर घर नल से। तो मोदी जी का जो भारत को विकसित बनाने का संकल्प है, ये उसकी जीत है। मुख्य धारा से जोड़ा उन्होंने गरीब लोगों को, किसानों को, डीबीटी के माध्यम से। बैंक क्या होता है लोगों ने पहली बार समझा। किसान सम्मान निधि के माध्यम से किसानों को प्रोत्साहित किया। नई शिक्षा नीति से युवाओं को जोड़ा, कौशल विकास के माध्यम से युवाओं को जोड़ा। तो मोदी जी की जो चरणबद्ध प्रक्रिया है, जो जिसमें वो समाज में परिवर्तन ला रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, ये जन विश्वास उस उन प्रयासों के प्रति मोदी जी के प्रति जनता ने दिखाया है। और हम तीनों राज्यों की जनता का भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता होने के नाते आभार व्यक्त करते हैं, धन्यवाद व्यक्त करते हैं कि विकसित भारत के संकल्प में जब तक राज्य विकसित नहीं होगा, राष्ट्र विकसित नहीं होगा। तो राज्य को विकसित लाने के लिए भाजपा की सरकार चाहिए। जी
जी, अभी जो तेलंगाना में अभी BJP का यहाँ पे हार गया, लेकिन दक्षिण में BJP का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है।
देखिए, तेलंगाना में BJP हार गया ये आप कह रहे हैं, जरा विचार करके देखिए पिछली बार BJP का मत प्रतिशत कितना था और इस बार कितना है। हम हर जगह बढ़ रहे हैं, हर हर जगह भारतीय जनता पार्टी के प्रति, मोदी जी के प्रति जन विश्वास बढ़ रहा है। और 2024 से पहले का ये चुनाव इस बात को दर्शाता है, स्पष्ट करता है कि 2024 में आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में हम पुनः भारतीय जनता पार्टी के लोग देश की सेवा का अवसर प्राप्त करेंगे।
2026 में, अ, भारत सरकार, BJP सरकार का जो
मोदी की सरकार तीसरी बार बनेगी और डबल इंजन की सरकार हर स्टेट में बनेगी।
जो एग्जिट पोल आया था उसमें जितने भी, अ, छत्तीसगढ़ का अगर देखें, जो इसके जो आ-, आया था उससे ज़्यादा बढ़ गया BJP का।
मोदी के मन, जनता के मन में मोदी है, मोदी के मन में जनता है, ये जनता जानती है और मोदी जानते हैं, एग्जिट पोल भी नहीं जान पा रहा है।
आप क्या कहना चाहेंगे आज के जीत?
बिल्कुल, आपने आदरणीय प्रधानमंत्री जी का अभी का भाषण सुना। इतने प्रचंड जीत के बाद तीन राज्यों में <clears throat> Bharatiya Janata party की जीत हुई, लेकिन इस जीत के बीच में उन्होंने सबको याद दिलाया कि अभी साइक्लोन की संभावना है भारत के पूर्वी तट पे, और उसमें उड़ीसा का भी कुछ भाग लगता है। तो एक भारत का ऐसा प्रधानमंत्री जो इस जश्न के माहौल में भी जन भारत के किसी भी कोने के एक व्यक्ति की भी चिंता उनके मन में रहती है, जिसकी, जिसका समाचार पहुंच जाए उन तक। तो ये भारत के प्रधानमंत्री का इससे अच्छा कोई उदाहरण नहीं हो सकता। और सबसे बड़ी बात जो उन्होंने कही कि जन, जनता के मन में मोदी है और मोदी जी के मन में जनता है। उन्होंने इस मंच से ये भी दोहरा दिया कि आज यह संकल्प अब सिद्ध होकर रहेगा कि 2024 में भी भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत से सरकार बनेगी।
जो मध्य प्रदेश की कथा अगर कहेंगे, वहाँ पे जो सरकार की योजना से या मोदी के लोकप्रिय से वो अभी BJP आया वहाँ से?
देखिए, दोनों चीजें ही हैं। वहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार होने के कारण जनता ने उस सेवा भाव को समर्थन दिया है और प्रधानमंत्री जी के चेहरा को ही फिर से सभी कार्यकर्ता ने और जनता ने सपोर्ट किया है। दोनों ही फैक्टर काम आया है।
आप क्या कहना चाहेंगे आज की जो भारतीय जनता पार्टी की जीत में?
वो बिल्कुल, आप देखो ना कितनी प्रचंड विजय से तीनों राज्य में जीत के आ रहे हैं हम लोग। इतनी तो हम लोग को भी विश्वास नहीं था जितनी प्रचंड बहुमत से जीत हम लोग को मिली है। आज वो लोग कहाँ गए जो टीवी चैनल पे बैठ के सनातनों को गाली गलौज करते थे, आज वो मुंह नहीं दिखा रहे कैमरा पे, टीवी चैनलों पे नहीं आ रहे, क्योंकि आज ही उनके वो आचार्य श्री हैं प्रमोद सावंत कांग्रेस के, उनने बोला है हमें सनातन का श्राप लग गया है और सनातन का श्राप कांग्रेस, कांग्रेस साहब यही है। क्योंकि इनने जब जब राम के, राम सेतु के और राम मंदिर पे प्रमाण मांगे हैं ना, तो देख रहे हो ना क्या हसल हुआ है। और एक वो थे मिले मुलायम काशी राम, हवा में उड़ गए जय श्री राम ना, आज वो दोनों हैं कहने वाले जो जिनने ये बनाया, लेकिन हमारे राम पहले भी थे, अभी भी हैं और आगे भी रहेंगे इसी देश में। औरंगजेब आए, अकबर आए, हुमायूं आए, जमाने भर के आतताई आए, पर उनसे भी कुछ हिला नहीं पाए, उनसे भी कुछ नहीं हिला। ऐसे ही अंग्रेज आए, काले चिट्टे गोरे सब लोग आए, लेकिन हमारा सनातन जीवित है और रहेगा और था।
ठीक है, ठीक है। आपका क्या कहना है आज की जीत में?
देखिए, इस कांग्रेस का दरअसल जो है ना, जो मामला है वो शुरू से ही नकली है, ठीक है ना। ये कहते हैं लोकतंत्र खतरे में है, मैं कह रहा हूँ लोकतंत्र कोई खतरे में नहीं है, कांग्रेस खतरे में है, ठीक है ना। बावन साल हो गई राहुल की, और बावन ही सांसद हैं इनके, और बावन ही सांसद हैं इनके, और बावन ही ताश की गड्डी में ताश होते हैं, ठीक है ना। मैं सोचकर अचंभित हूँ, उस ताश की गड्डी में भी जोकर होता है, इसमें भी जोकर है, ठीक है ना। ये जोकर इतना जोकर है, देखिए मोदी जी को डर लग रहा है, ये बता रहे हैं। मोदी जी को डर नहीं है, दरअसल कोई कॉमेडियन भाई हो, छोटा मोटा छोटा मोटा कोई हो, उसे शायद डर लग रहा होगा कि, और बाकी तो किसी को डर नहीं है कोई भी। और देखिए सनातन विरोधी इनके जो स्वर रहे हैं, इनको कोई पूछने वाला नहीं मिलेगा। और देखो यदि ये लो, लोग रहते असली होते तो स्वामी, स्वामी प्रसाद मौर्य को और वो जो कौन था आपका स्टालिन पिस्टालिन जो भी था, ठीक है ना, सनातन विरोध इतना था, मैं उनको भी कहता हूँ उनकी माँ का नाम दुर्गा है, अपनी माता जी को छोड़ दें, पिताजी का नाम भी जो है ना उनका बहुत अच्छा है, सनातन परिवार रहे, देश सनातन का है, देश छोड़ दें, सनातन विरोध देखा जाएगा ना, और देश छोड़ के कहीं विदेश चले जाए, कहीं काले पानी चले जाएं, है ना। और देखिए इनके खुद के खुद के व्यक्ति कह रहे हैं प्रमोद कृष्णन जी, इन हमें सनातन का अभिशाप लगा है, और अभिशाप इतना नहीं, इन्होंने गोपाष्टमी के दिन उन्नीस सौ छियासठ में हमारे दो सौ छियासठ बड़े बड़े संतों को मरवाया गोली से, उनकी लाशें भी नहीं दी, ठीक है ना। और इंदिरा गांधी गोपाष्टमी में, राजीव मरा गोपाष्टमी में, और गोपाष्टमी में इस पार्टी का अंत हो जाएगा। इस नाम लेने वाला कोई नहीं बोलेगा। हमारे कबीरदास जी कहते एक लाख पूत सवा लाख नाती, ता रावण के घर दिया ना बाती, नाम लेने वाला नहीं कोई मिलेगा इनका। और ठीक है, नाम भी अपना आप मिटाते जा रहे हैं। ये कौन थे, कौन थे ये? ये थे जवाहर, जवाहर नहीं रहे, ठीक है ना, उससे गांधी बन गए, गांधी से अपने दादाजी का कभी नाम नहीं लेते, ठीक है ना। मोदी जी ने अभी पिछले दिनों महिलाओं को तीस परसेंट आरक्षण दिया, लेकिन इन्होंने आरक्षण उसकी बात करने वाले अपने दादा के नाम पे एक सड़क कोई आज तक बनाई हो तो बताए, उनकी तो कब्र पे भी नहीं जाते कभी ये, ठीक है ना, क्योंकि पता है उससे सच्चाई लोग उस पर रिसर्च करेंगे ये वहाँ क्यों जा रहे हैं, ठीक है ना। इनकी सच्चाई इनके सामने है और ये लोग नाम लेने वाला कोई नहीं। अगर तीसरी पीढ़ी आ गई अब, अब उसका नाम प्रियंका, जब शादी हो जाती है किसी लड़की की तो उसके सरनेम से जाना जाता है। अभी वो प्रियंका गांधी है, वाड्रा होनी चाहिए। बेटे का नाम भी उन्हें राहुल रिहान वाड्रा नहीं रखा, उन्होंने क्या नाम रखा उसका? उसका नाम रखा रिहान गांधी। कैसे हो गई गांधी भाई? नकली है। अभी पिछले दिनों यहीं से हमारे लाल किले इसमें आपका ये रामलीला मैदान से कह रहा था मैं राहुल सावरकर नहीं हूँ। मैंने बेटा गांधी भी नहीं है, गांधी भी नहीं है। अपने पूर्वजों के नाम पर कभी कभी आ, आटे के कट्टे पे मर गए, कभी चावल के बोरे पे, कभी चीनी के बोरे पे, है ना। बदलने वाले लोग हम पहले भी वही थे और जनेऊ पहनते हम कुर्ते के ऊपर नहीं पहनते। हमारे मदन मोहन मालवीय जी कहते थे जिस दिन ये हिंदुत्व प्रचंडता पे, अभी प्रचंड हुआ नहीं है, प्रचंडता पे खड़ा हो जाएगा उस दिन लोग कोट के ऊपर जनेऊ पहन लेंगे। और देखिए ये हिंदू बनने की बात करते, सावन के मास में लोग लहसुन प्याज तक नहीं खाते और ये मांस बना के खा रहे थे और खुद बना के खा रहे हैं। लालू जी के साथ खुद बना के, जिन्हें जो सोने की चम्मच मुंह में लेके पैदा हुए वो सनातन को नीचा दिखाने के लिए मान नहीं रहे हैं। और अभी भी पिछले दिनों टिप्पणी की है, कौन है वो स्वामी प्रसाद मौर्य पोरिया जो भी है, तुम बुद्धिस्ट हो जो भी हो, ठीक है ना, तुम सनातन का, तुम जो है नास्तिक हो, ये तुम्हारी निजी विचार है, ठीक है ना। लेकिन अगर तुम सनातन का विरोध करते हो तुम नास्तिक नहीं नीच हो और नीचता की पराकाष्ठा है। और इन लोगों का थोड़ा सा भी विचार है कि सनातनी ने वोट दे देंगे, सनातनी ने इन्हें वोट दें तो उदयनिधि स्टालिन को और ये स्वामी प्रसाद मौर्य को और जो वो बिहार से कौन है एड्स बता रहा है सनातन को, इनको तुरंत काला पानी की सजा दे दे, ठीक है ना। नहीं तो एक लाख पूत सवा लाख नाती रावण के घर दिया ना बात, इनका नाम लेने वाला कोई नहीं बचेगा। और सुनिए अभी जो बावन है, बावन में से दो भी नहीं बचेंगी मुझे ऐसा लगता है, है ना। और अभी सनातन प्रचंडता पर आना खड़ा शुरू हुआ है। और मुझे तो उस दिन थोड़ी लज्जा आई, इनकी पार्टी के शादी तो होनी थी राहुल की, ठीक है ना, इधर दिग्विजय सिंह बुढ़ापे में शादी कर लेते हैं, ठीक है ना, इधर हमारे जो कौन थे वो एनडी तिवारी जी, बेटा था बेटे को नहीं मान, इतने गड़बड़ घोटालेबाज, इतने गड़बड़ घोटालेबाज, ए से लेकर जेड तक घोटाले इनके, भाई साहब आप सारी दुनिया जानती है, ए से लेकर जेड तक घोटाले, नाम लेने वाला इनका कोई नहीं मिलेगा। और सुनिए इन्होंने तो इतने गड़बड़ घोटाले करे, एनडी तिवारी लड़का नहीं मान रहा अपना, जब डीएनए टेस्ट हुआ तब माना। और सुरेश कलमानी ने कहा था राम का कोई स्थिति नहीं, काल्पनिक है, ठीक है। अब वो व्यक्ति एक जगह गया कहीं बाजार में, वो एक आंख खराब है आपको पता ही है, ठीक है ना, एक आँख खराब है, एक तो बोले इधर से बाजार बंद है क्या, क्या उसने अपनी पत्नी से पूछा इधर से बाजार बंद है क्या, बोले इधर से आओगे तो दरवाजा बंद मिलेगा, ठीक है ना। वो लोग बात करने वाले और उनके समर्थक जिनकी, जिन्हें खुश करने के लिए, ठीक है ना, आपकी बाबरी परंपरा में औरंगजेब सारी दुनिया चाहती, प्रत्येक व्यक्ति चाहता है मेरा बेटा राम जैसा हो, औरंगजेब कोई नहीं चाहता, कोई नहीं चाहता मेरा बेटा बाबर बने, ठीक है ना। उनके समर्थक लोग जिस प्रकार मुगलों का आज कोई अस्तित्व नहीं है और अस्तित्व मिटाया जा रहा है, इस प्रकार इनका भी अस्तित्व मिटा दिया जाएगा, ठीक है ना। ये क्या कहते थे, इन्होंने कहा कि जब भारत जोड़ो यात्रा, कहां से जोड़ा भारत, ठीक है ना, भारत जोड़ो यात्रा नाम रखा। जब, जब मोदी जी ने वास्तविक नाम जो उसका नाम था, राज, जो हमारे सर्वश्रेष्ठ राजा रहे, जो बचपन में है ना सनातन के शेर ने जो है ना शेर के दान की दांत गिनते थे, ठीक है ना, उसके नाम पे भारत इस देश का नाम था और अखंड भारत था उस समय।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।